हलो दोस्तो हमारे यूट्यूब चैनल आयरुवेदिक टिप्स में आप सभी का एक बर फिट से में स्वागत करता हूँ दोस्तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताना चाहूँगा कि चावल और दही को एक साथ मिला कर अगर आप उसका सेवन करते हो खाते हो तो आपको अनेक तरह के फाइदे हो सकते हैं पर उनको बताने से पहले दोस्तो मैं आप सभी से गुजारिश करना चाहूँगा कि अगर आपने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज आज ही से सब्सक्राइब कर ले इसके साथ ही में दोस्तो नीचे दिये गए बेल आइकन को आप दबान ही होगा कि चावल का सेवन करने से मोटापा बढ़ता है लेकिन कुछ मामलों में चावल और दही मिला कर खाने से आपके सरीर का वजन बढ़ता नहीं है बलकि घटता है ये मैं आपको आगे बताऊंगा कि किस तरह से चावल के साथ दही मिला कर खाने से आपको मोटापे की स समस्चा से राहत मिलती है। इसके अलावा भी कई माइनों में चावल और दही मिलाकर खाना आपके शेहत के लिए बहुत फाइदेबंद रहता है। दोस्तो आजकल की भागदोड भरी जिन्दगी और तनाव के बीच आपके शरीर में कई तरह की समस्चा हो जाती हैं। तो चलिए जानते हैं दही और चावल मिलाकर खाने से आपको क्या-क्या फाइदे हो सकते हैं। सबसे पहले मैं बताना चाऊँगा मोटापे के बारे में। दोस्तो चावल को भिगोने में आप उबाल कर उसका मान निकाल दें। अब इस चावल में दही मिलाकर खाएं। इस तरह से एक महीने तक लगातार खाने से आपका मोटापा कम होगा। यदि आप भी अपने शरीर का वजन कम करना चाते हैं तो इस मिशन का कुछ दिनों तक सेवन करें। इसमें बहुत कम कैलरी होती हैं दोस्तो जो मोटापा कम करने के लिए मदद करती है। इसके बाद दोस्तो मैं आपको बताना चाहूँगा बुखार में ये बहुत फाइदेमन साबित होता है। यदि आपको दोस्तो तेज बुखार आ रहा हो तो आपके लिए दही और चावल का सेवन बहुत फाइदेमन साबित हो सकता है। कई लोगों के साथ होता है कि बुखार में कुछ खाने का मन नहीं होता है, ऐसे में यदि आप इसे खाते हो, तो ये आपके लिए अच्छा रहेगा, इससे आपकी भूग भी खतम हो जाएगी और शरीर को भरपूर मातरा में उर्जा मिलेगी. दही में दोस्तों आपकी अम्यूनिटी पावर बढ़ाने की शमता होती है, जो आपको स्वस्थ करने में सहायक होती है. इसके बाद दोस्तो पेट खराब है तो भी आप इसका सेवन कर सकते हो दोस्तो यदि आपका पेट खराब है तो दही और चावल का सेवन करने से पेट की जो भी खराबी है कोई दिक्कत है वो सही हो जाती है इससे आपकी भूख शांत होने के साथ ही ये अच्छी तरह से पच भी जाता है इसको खाने से लूज मोशन यानि की दस्ट भी ठीक हो जाते हैं इसके बाद दोस्तों कब्ज की रहात से रहात दिलाने के लिए भी आप इसका सेवन कर सकते हो दोस्तों अगर आपको कब्ज की समस्चा है तो कुछ दिन तक दही और चावल का सेवन करें दही में भरपूर मातरा में गुड बैक्टिरिया पाए जाते हैं दही आपके पाचन को सही करने के साथ ही आपके मल को मुलायम बनाता है कब्ज होने के कारण दोस्तों पेट में दर्द रहता है इसके सेवन करने से पेट दर्द में भी आपको आराम मिलेगा जिसके कारण आपको कब्ज से रहात मिलेगी इसके बाद आपको मैं बताना चाहूँगा कि दही और चावल खाने से आपको तनाव से भी आराम मिलेगा दोस्तों आप ये जानकर हैरान हो जाएंगे कि दही और चावल का सेवन करने से तनाव से रहत मिलती है इसमें उपस्तित प्रोबाइटिक बैक्टिरिया, एंटी ओक्सिडेंट और अच्छे फैट्स के कारण ये आपके मूड को अच्छा बनाए रखता है इसको खाने के बाद आपको बहुत फ्रेश महसूस होगा तो दोस्तों बहुत ही गुणकारी है और इससे आपको बहुत फैदा होगा तो दोस्तों आज की इस वीडियो में बस इतना ही अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे आप इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए, थैंक्यू